हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका इंटरव्यू Classes में। अब हम बात करेंगे आपके लिए जितने भी नामांकित चित्र इंपॉर्टेंट है उनके बारे में। ये वो चित्र है जो कहीं ना कहीं आपके टेस्ट में हो, चाहे बोर्ड एग्जाम्स में हो, चाहे मॉडल पेपर में हो, कहीं ना कहीं पूछे गए हैं, ठीक है ना। और सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ से आपको दो तीन तो डायग्राम चित्र ये देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। अगर आपने सारे मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो यहाँ पे आई बटन पे क्लिक करके सीधे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहाँ से सारे वीडियोज़ देख सकते हैं ताकि आपकी तैयारी एकदम शानदार हो, ठीक है ना। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सबसे पहले देखिए आपके पहले पार्ट के ये, जिसमें आपको हल का ये डायग्राम बनाना आ सकता है एक नंबर का, सिर्फ मैं जिसमें ये देखिए ये हल सेप्ट होती है, ये फॉल होता है, ये वाला, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। उसके बाद में आपको कुदाली बनाने का पूछ सकते हैं, ठीक है ना, आपके टेस्टों में कई बार पूछा गया है कुदाली बनाने का, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। फिर नाइट्रोजन चक्र, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा इसको, नाइट्रोजन चक्र बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और ये आपके मॉडल पेपर में भी आ चुका है कई बार, तो इसको बिल्कुल एकदम दिमाग में बैठा लीजिएगा। अगला देखिए कौन सा है, फिर आपके नेक्स्ट है, ये भी आपके मॉडल पेपर में आ चुका है, ठीक है ना, मानव में नर जनन अंग, ठीक है, नर जननांग है, ये डायग्राम आपको बनाना ही आना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में मानव शुक्राणु एक नंबर का पूछा जा सकता है, इसके पूंछ होती है, क्या काम आती है, ये सिर होता है, मध्य भाग होता है, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। उसके बाद में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि मानव में नर जननांग और मानव में मादा जननांग ये पूछे जा सकते हैं, बहुत बार पूछे हुए हैं ये दोनों चीज़ें, तो ये तो अपने मॉडल पेपर में इस बार आप देखोगे पुराने मॉडल पेपर तो उसमें मिल जाएगा। और ये भी बहुत बार पूछा जाता है। निषेचन का जो प्रक्रम होता है उसमें शुक्राणु और अंडाणु का संलयन कैसे होता है ये पूछा गया है, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। फिर ये मेंढक में जीवन चक्र, मेंढक में जीवन चक्र, ये डायग्राम पूछे ये कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये जीवन चक्र पहला कि अंडा, फिर आरंभिक टोडपोल, बाद का टोडपोल और वयस्क और फिर से अंडा, ये जीवन चक्र बहुत बार पूछा हुआ है, ठीक है ना। फिर देखिए अमीबा में निषेचन, सॉरी विखंडन जो होता है ना, द्विविखंडन, वो भी पूछा हुआ है, ठीक है ना, किस टाइप से होता है ये आपको आ सकता है, पूछा जा सकता है। फिर देखिए नेक्स्ट है आपकी वाक यंत्र, ठीक है, ये डायग्राम अच्छे से नोट कर लीजिएगा, ये आपको आना चाहिए, ये वाला नहीं है इंपॉर्टेंट, ये वाला इंपॉर्टेंट आपके लिए, ठीक है ना। फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है ना, कॉपर सल्फेट जिसमें विद्युत लेपन किस प्रकार से किया जाता है, ये वाला डायग्राम, ठीक है ना, बिल्कुल आपको अच्छे ढंग से ये पता होना चाहिए, ठीक है ना। ये कॉपर की प्लेट है और कॉपर सल्फेट का विलयन है, तांबे की प्लेट है, ठीक है ना, और यहाँ पे आपके ये बैटरी लगी हुई है, इस टाइप से ये आपको आना चाहिए।
अगला है, ये भी आपसे पूछा हुआ है पृथ्वी की संरचना, तो इसको भी दिमाग में रखिएगा, ठीक है। भू प्रपर्टी, ठीक है, क्रस्ट जो होता है, फिर आंतरिक क्रोड है ये अंदर वाला, प्रवार, बाह्य क्रोड, ध्यान रखिएगा पृथ्वी की संरचना का डायग्राम। और ये भी मॉडल पेपर में आए हुए हैं, इसलिए इसको भी ध्यान रखना कि सौर परिवार जो है उसके अंदर सबसे पहले कौन है, सीक्वेंस में आपको सारे नाम ध्यान रखने हैं और अच्छे से इसकी भी एक दो बार प्रैक्टिस कर लेना। ये डायग्राम है, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये सारे एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं तो फिर आपको समस्या आने वाली नहीं है, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। सारे चैप्टर्स अगर आपने नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जल्दी आपको सारे कंप्लीट वीडियोस मिल जाएंगे हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, बेहतरीन ढंग से पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।